शिव के दूत के शंखचूड़ के पास पहुंचने पर उसे ज्ञान हुआ कि शिव देवताओं के पक्ष में युद्ध करना चाहते हैं। जानते हैं आगे क्या हुआ इस अध्याय में। नमस्कार। मेरी इन ऑडियो बुक्स को सराहने के लिए धन्यवाद। अगर आप अपना योगदान देना चाहते हो और आपका सामर्थ्य हो तो स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड के और ज्वाइन बटन के द्वारा आप यह कार्य कर सकते हैं। सनत कुमार बोले, तब उस दूत का वचन सुनकर देवाधिदेव भगवान शंकर कुपित होकर वीरभद्र आदि गणों से कहने लगे। रुद्र बोले, हे वीरभद्र, हे नंदिन, हे क्षेत्रपालो, हे अष्टभैरव, समस्त बलशालीगण, तुम लोग मेरी आज्ञा से अपने अपने शस्त्र लेकर युद्ध के लिए तैयार हो जाओ और दोनों कुमारों के साथ युद्ध के लिए निकल पड़ो। ये भद्रकाली भी अपनी सेना के साथ युद्ध के लिए चले। मैं शंखचूड़ का वध करने के लिए अभी शीघ्र ही निकल रहा हूं। सनत कुमार बोले, इस प्रकार की आज्ञा देकर शिवजी अपनी सेना के साथ निकल पड़े और सभी वीरगण भी अत्यंत हर्षित होकर उनके पीछे चल दिए। इसी बीच सभी सेनाओं के स्वामी कुमार कार्तिकेय तथा गणेश भी प्रसन्न होकर आयुधों से युक्त होकर शिवजी के समीप गए। वीरभद्र, नंदी, महाकाल, सुभद्रक, विशालाक्ष, बाण, पिंगलाक्ष, विकंपन, विरूप, विकृति, मणिभद्र, बाष्कल, कपिल, दीर्घदंष्ट्र, विकर, ताम्रलोचन, कालंकर, बलिभद्र, कालजीव, कुटिचर, बलोन्मत, रणशलाध्य, दुर्जय एवं दुर्गम इत्यादि गणेश्वर तथा श्रेष्ठ सेनापति भी शिवजी के साथ रणभूमि में चले। अब मैं उनकी संख्या बता रहा हूं, सावधानी पूर्वक सुनिए। शत्रुओं का मर्दन करने वाला शंखकर्ण एक करोड़ सेना के साथ, केकराक्ष दस करोड़, विकृत आठ करोड़, विशाख चौसठ करोड़, परियात्रिक नौ करोड़, सर्वांतक छह करोड़, श्रीमान विकृतानन छह करोड़, गणों में श्रेष्ठ जालक बारह करोड़, समत सात करोड़, श्रीमान दुदुंभ आठ करोड़, करालाक्ष पांच करोड़, श्रेष्ठ संदारक छह करोड़, कंदुक और कुंडक एक एक करोड़, सभी में श्रेष्ठ विष्टंभ नामक गणेश्वर आठ करोड़, पिपल एवं सन्नाद हजार करोड़, आवेशन तथा चंद्रतापन आठ आठ करोड़ और गणेश्वर महाकेश सहस्त्र करोड़ गणों से घिरा हुआ था। कुंडी एवं पर्वतक बारह करोड़ वीरों, काल कालक एवं महाकाल सौ करोड़, अग्निक सौ करोड़, अग्निमुख एक करोड़, आदित्य एवं घनावह आधा आधा करोड़, सन्नाह तथा कुमुद सौ करोड़, अमोघ कोकिल एवं सुमंत्रक सौ सौ करोड़, काकपाद और संतानक साठ साठ करोड़, महाबल नौ करोड़, मधुपिंगल पांच करोड़, नील देवेश एवं पूर्णभद्र नब्बे नब्बे करोड़, महाबलवान चतुर्वक्त्र सात करोड़। गणों के साथ इसी प्रकार अन्य महावीर गण हजारों सैकड़ों तथा बीसों करोड़ गणों के साथ लेकर वहां युद्धोत्सव में आए। वीरभद्र सहस्त्र करोड़ भूत गणों, तीन करोड़ प्रमथों, चौसठ करोड़ गणों एवं तीन करोड़ लोमजों के सहित आए। काष्ठारूढ़, सुकेश, वृषभ, विरूपाक्ष एवं भगवान सनातन भी चौसठ करोड़ गणों के साथ आए। तालकेतु, षडास्य, पंचास्य, प्रतापी संवर्तक, चैत्र, लकुलीश, स्वयं प्रभु, लोकांतक, दीप्तात्मा, दैत्यांतक, प्रभु, देव, भृंगी, देवाधिदेव महादेव के अत्यंत प्रिय श्रीमान ऋटि, अश्नि, भानुक चौसठ सहस्त्र करोड़ गणों के साथ आए। इसी प्रकार कंकाल, कालक, काल, नंदी, सर्वांतक तथा अन्य असंख्य महाबली गणेश्वर शंखचूड़ के साथ युद्ध के लिए निर्भय होकर प्रेम पूर्वक निकल पड़े। ये सभी गण हजारों हाथों से युक्त तथा जटामुकुट धारण किए हुए थे। वे मस्तक पर चंद्रकला से युक्त नीलकंठ एवं त्रिलोचन थे। सभी रुद्राक्ष एवं भस्म धारण किए हुए थे और हार, कुंडल, केयूर एवं मुकुट आदि से अलंकृत थे। ये ब्रह्मा, इंद्र, विष्णु के सदृश अणिमादि सिद्धियों से युक्त करोड़ों सूर्यों के समान दैदीप्यमान एवं युद्ध क्रियाओं में अत्यंत प्रवीण थे। हे मुने, उनमें कोई पृथ्वी में, कोई पाताल में, कोई आकाश में तथा कोई सातों स्वर्गों में विचरण करने वाले थे। हे देवऋषि, बहुत कहने से क्या लाभ? उस समय संपूर्ण लोकों में रहने वाले सभी शिवगण दानवों से युद्ध करने के लिए वहां आ पहुंचे। जो आठों भैरव, महाभयानक एकादश रुद्र, आठों वसु, इंद्र, द्वादश आदित्य थे, वे शीघ्र आ पहुंचे।
हुताशन, चंद्रमा, विश्वकर्मा, दोनों अश्विनी कुमार, कुबेर, यम, निर्यति, नलकूबर, वायु, वरुण, बुध एवं मंगल तथा अन्य ग्रह और वीर्यवान कामदेव शिवजी के साथ आए। उग्दंष्ट्र, उग्रदंड, कौरट, कौठब आदि महागण आए। स्वयं सौभुजा धारण की हुई भगवती भद्रकाली महादेवी स्वयं उस युद्ध में उपस्थित हुई। वे उत्तम रत्नों से निर्मित विमान पर बैठी हुई थी। रक्त वस्त्र, रक्त अनुलेपन एवं रक्तमाल्य धारण किए हुई थी। प्रसन्नता से हंसती हुई, सुस्वर से गाती हुई, नृत्य करती हुई वे अपने भक्तों को अभय प्रदान कर रही थी तथा शत्रुओं को भय उत्पन्न कर रही थी। वे एक योजन पर्यंत लंबी विकट जीवा धारण किए हुई थी और उसे लपलपा रही थी। शंख, चक्र, गदा, पद्म, खड्ग, चर्म, धनुष तथा बाण को भी धारण किए हुई थी। वे एक योजन का गोल तथा अत्यंत गहरा खप्पर, आकाश को स्पर्श करता हुआ त्रिशूल, एक योजन लंबी शक्ति, मुदगर, मुसल, वज्र, खड्ग, विशाल फलक अर्थात ढाल, वैष्णवास्त्र, वारुणास्त्र, वायव्यास्त्र, नागपाश, नारायणास्त्र, गंधर्वास्त्र, ब्रह्मास्त्र, गरुड़ास्त्र, पर्जन्यास्त्र, पाशुपतास्त्र, जृंभणास्त्र, पर्वतास्त्र, महावीरास्त्र, सौरास्त्र, काल कालास्त्र, महान लालास्त्र, महेश्वरास्त्र, यमदंड, सम्मोहनास्त्र, दिव्य समर्थास्त्र एवं सैकड़ों सैकड़ों दिव्यास्त्र एवं अन्य भी अस्त्र अपने हाथों में धारण किए हुए तीन करोड़ योगिनियों एवं तीन करोड़ विकट डाकिनियों के साथ वहां आकर स्थित हो गई। इसी तरह भूत, प्रेत, पिशाच, कुष्मांड, ब्रह्म राक्षस, वैताल, राक्षस, यक्ष, गंधर्व तथा किन्नरों से घिरे हुए स्कंद शिवजी को प्रणाम करके और उनकी आज्ञा से वे उनके समीप स्थित हो गए। इसके बाद रुद्र शिवजी अपनी भारी सेना लेकर शंखचूड़ के साथ युद्ध करने के लिए निर्भय होकर चल पड़े। महादेव चंद्रभागा नदी के तट पर एक मनोहर वटवृक्ष के नीचे देवताओं का कष्ट दूर करने हेतु स्थित हो गए। व्यास जी बोले, हे महाबुद्धिमान ब्रह्मपुत्र, हे मुने, आप चिरकाल तक जीवित रहें। आपने शिवजी का बड़ा विचित्र चरित्र वर्णन किया। अब आप विस्तार पूर्वक बताइए कि शिवजी के दूत के चले जाने पर प्रतापी शंखचूड़ ने क्या किया।
सनत कुमार बोले, शिवदूत के चले जाने पर प्रतापी शंखचूड़ ने भीतर जाकर तुलसी से उस बात को कहा। शंखचूड़ बोला, हे देवी, शिवदूत के मुख से युद्ध का संदेश प्राप्त होने के कारण मैं युद्ध के लिए तैयार होकर जा रहा हूँ। अब तुम मेरे शासन का कार्य संभालना। इस प्रकार यह कहकर उस ज्ञानी शंखचूड़ ने नाना प्रकार के वाक्यों से अपनी प्रियतमा को समझाया और शंकर का अनादर कर हर्षपूर्वक उसके साथ क्रीड़ा की। अनेक प्रकार की कामकलाओं तथा मधुर वचनों से परस्पर संलाप करते हुए वे पति पत्नी सुख सागर में निबंध हो रात में क्रीड़ा करते रहे। ब्रह्म मुहूर्त में उठकर प्रातःकालीन कृत्य करके नित्य कर्म संपन्न कर उसने बहुत दान दिया। इसके बाद अपने पुत्र को सभी दानवों का राजा बनाकर सारी संपत्ति एवं राज्य पुत्र तथा भार्या को समर्पित कर उस राजा ने बारंबार रोती हुई तथा अनेक बातें कहकर युद्ध में जाने से मना करने वाली अपनी भार्या को आश्वस्त किया। उसके बाद उसने अपने वीर सेनापति को आदरपूर्वक बुलाकर उसे आज्ञा दी और स्वयं सन्नद्ध होकर संग्राम के लिए उद्वत हुआ। शंखचूड़ बोला, हे सेनापति, युद्ध करने में कुशल सभी वीर सभी प्रकार से सुसज्जित होकर युद्ध के लिए चले। बलशाली कंकों की सेना जिसमें छियासी महाबलवान दैत्य एवं दानव हैं, आयुधों से युक्त हो शीघ्र निर्भय होकर निकले। असुरों के पचास कुल जिसमें करोड़ों महावीर हैं, वे भी देव पक्षपाती शंकर से युद्ध करने के लिए निकले। धूम्र नामक दैत्यों के सौ कुल शिव से युद्ध करने के लिए मेरी आज्ञा से निकले। इसी प्रकार काल के मौर्य, दोहृत तथा कालक तैयार होकर मेरी आज्ञा से रुद्र के साथ संग्राम करने के लिए निकले। सनत कुमार बोले, हे व्यास, महाबली असुरराज दानवेंद्र शंखचूड़ इस प्रकार आज्ञा देकर सहस्त्रों सेनाओं को साथ लेकर चल पड़ा। युद्ध शास्त्र में प्रवीण महारथी महावीर रथियों में श्रेष्ठ तथा वीरों में भयंकर उसके सेनापति ने भी तीन लाख अक्षौहिणी सेना से युक्त होकर मंडल बनाया और वह युद्ध करने के लिए शिविर से बाहर निकला। शंखचूड़ भी उत्तम रत्नों से बने हुए विमान पर चढ़कर गुरुजनों को आगे कर संग्राम के लिए चला। पुष्पभद्रा नदी के किनारे सिद्ध क्षेत्र में सिद्धों का आश्रम एवं श्रेष्ठ अक्षयवट है।
वह सिद्धिप्रद सिद्ध क्षेत्र है। पुण्य क्षेत्र भारत में कपिल की तपोभूमि है। यह स्थान पश्चिम सागर के पूर्व तथा मलय पर्वत के पश्चिम में, श्री पर्वत के उत्तर भाग में तथा गंधमादन के दक्षिण में पांच योजन चौड़ा एवं पांच सौ योजन लंबा है। भारत में शुद्ध स्फटिक के समान जल वाली उत्तम पुण्य प्रदान करने वाली जलपूर्ण तथा रम्य पुष्पभद्रा तथा सरस्वती नदी है, जो क्षार समुद्र की प्रिय भार्या है। वह पुष्पभद्रा निरंतर सौभाग्य युक्त होकर हिमालय से निकलकर सरस्वती नदी में मिलती है और गोमंतक पर्वत को बाएं कर पश्चिम सागर में गिरती है। वहां जाकर शंखचूड़ ने शिव की सेना को देखा। शंखचूड़ बहुत बलवान था और वीर भी था। शिव की सेना को देखकर उसने क्या किया? आप सभी को कोटि कोटि साधुवाद, आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।